Hello everybody, welcome to Magnet Brains. मैं हूं अनीशा, आपकी अपनी इंग्लिश एडुकेटर, और आज हम स्टार्ट करने वाले हैं क्लास 12th की जो flamingo book है उसकी poem number 2, which is an elementary school classroom at a slum. Slum क्या होता है? स्लम होता है झुग्गी झोपड़ी वाला जो एरिया होता है जहाँ पे बहुत छोटे छोटे घर होते हैं लोगों के, वहाँ पे बच्चे रहते हैं या फिर उनकी बहुत सारे लोग रहते हैं एक ही फैमिली में, वो होता है स्लम एरिया। तो ये जो चैप्टर है बेसिकली हमने इसके सारे वीडियोस अच्छे से आपके सामने प्रेजेंट कर लिए हैं, इसकी समरी, इसके क्वेश्चन एंड आंसर्स, और आज हम स्टार्ट करने वाले हैं इस पोम की MCQs यानी multiple choice questions. So let's begin. Question number 1, who has written the poem elementary school classroom in a slum? तो ये जो आपकी पोम है elementary school classroom in a slum, ये किसने लिखी है, यानी इसके पोएट कौन है? तो चार ऑप्शंस दिए और आपको वन ऑप्शन इसमें से चूज करना है। Option A Kipling, option B Wordsworth, option C Kamalnath and option D Stephen Spender. So आपका करेक्ट ऑप्शन है option number D Stephen Spender, क्योंकि हमने पोम पढ़ी है और आपकी बुक्स में भी क्लियरली मेंशन्ड है that Stephen Spender is the poet of the poem The Elementary School Classroom in a Slum. So option number D is the correct option, Stephen Spender. Next question. What theme did the poet concentrate on in the poem? ये जो पूरी पोम है, पोएट ने किस चीज़ पे कॉन्सेंट्रेट किया है उस पूरी पोम में, किस चीज़ के बारे में बताया गया है बार बार? तो option number A, themes of social injustice and class inequalities, यानी सोसाइटी में कुछ लोगों के साथ इनजस्टिस हो रहा है, यानी गरीबों और अमीरों के बीच में इनजस्टिस हो रहा है। यस, एंड क्लास इनइक्वालिटीज यानी upper class and lower class लोगों में इनइक्वालिटीज हो रही है, यानी दोनों को इक्वल ट्रीटमेंट नहीं दिया जा रहा है। Second, theme of children and their happiness. क्या पोम में ये बताया गया है कि बच्चे और उनकी खुशियाँ क्या क्या हैं, हर बच्चे को उसकी डिजर्विंग खुशी ज़रूर मिलनी चाहिए। थीम ऑफ इनसिक्योरिटीज़, यानी दुनिया में बहुत ज़्यादा इनसिक्योरिटीज़ है, लोगों को अपनी चीज़ छोड़ने में डर लगता है। None of the above, none of the above का मतलब होता है इनमें से कोई भी ऑप्शन नहीं। तो आंसर है आपका option number A, theme of the social injustice and class inequalities, यानी कि जो स्लम एरिया के बच्चे हैं वहाँ पे एक बहुत छोटा सा स्कूल है जहाँ पे बहुत डार्क रूम है, वो अच्छे से प्रॉपर लाइट एंड वेंटिलेशन भी नहीं है, और जितने भी रिच बच्चे हैं उनको सारी अच्छी फैसिलिटीज़ मिल रही हैं, सारी अच्छी एमिनिटीज़, हैप्पीनेस, सब कुछ अच्छा मिल रहा है। अगर हम कंपेयर करें उन बच्चों को इन स्लम के बच्चों से, तो इनको तो कुछ भी नहीं मिल रहा। बेसिकली इनकी दुनिया स्लम से शुरू होकर स्लम पर ही ख़त्म हो जा रही है। तो यहाँ पर यही बताया जा रहा है कि सोसाइटी में कितना इनजस्टिस और इनइक्वालिटी फेस कर रहे हैं ये स्लम के बच्चे।
Next, what does the poet portray in the poem? ये जो पोम है पोएट उसमें क्या पोर्ट्रे कर रहे हैं, यानी हमें क्या दिखाना। ऑप्शन ए यंग माइंड्स, यानी कि पोएट इसमें क्या बताना चाहते हैं पोम में कि यंग माइंड्स, यंग माइंड्स यानी यंग बच्चों के यंग दिमाग क्या सोचते हैं, क्या वो चाहते हैं। Second, playfulness of the children, बच्चों का प्लेफुलनेस, जैसे सारे बच्चे प्लेफुल होते हैं, हमेशा मस्ती करते रहते हैं, एंजॉय करते रहते हैं, वो सब तो ऑब्वियसली नहीं था। क्यों? क्योंकि ये स्लम के बच्चे तो इतने वीक थे, इतने माल नरिश्ड थे कि ये लोग खेलना कूदना तो सोच ही नहीं सकते। और नेक्स्ट है क्वेश्चंस ऑफ चिल्ड्रन, कि बच्चों के कुछ सवाल हैं, यानी कि स्लम के बच्चों के कुछ सवाल हैं जो कि कोई उनके जवाब नहीं दे पा रहा है। तो येस, उनके कुछ जवाब तो थे। नेक्स्ट ऑप्शन देखते हैं, हो सकता है वो सही हो। The situation of young children in the slum, तो basically option number D is the right option, क्योंकि स्लम एरिया के जो बच्चों की सिचुएशन है, जो पिटीफुल कंडीशन है, वो बहुत बुरी है, क्योंकि यहाँ के बच्चों के इतने सवाल हैं जिनको कोई जवाब नहीं दे पा रहा है, वो लोग माल नरिश्ड हैं, उनकी दुनिया लिटरली एक स्लम की होके रह गई है और वो उसके बाहर कभी शायद ना निकल पाएंगे जब तक हम या गवर्नमेंट उनकी मदद नहीं करेंगे। So option number D is the right option to this question. Next, what does the poet compare in the poem? Poet इस पोम में क्या कंपेयर कर रहे हैं, किस चीज़ को किससे कंपेयर कर रहे हैं? The young and old, यानी कि यंग लोगों को ओल्ड लोगों से, तो ऐसा तो कुछ भी नहीं है। जनरेशन गैप्स, जनरेशन गैप यानी कि एक जनरेशन की दूसरे जनरेशन के में जब गैप होती है तो लोगों की सोच में फ़र्क आ जाता है, जिसकी वजह से कॉन्फ्लिक्ट्स होते हैं। फॉर एग्जाम्पल, बच्चों में और उनके पेरेंट्स में बहुत ज़्यादा जनरेशन गैप है, यानी कि बहुत ज़्यादा एज गैप है, और इस एज गैप की वजह से पेरेंट्स की थिंकिंग अलग होती है एंड बच्चों की थिंकिंग अलग होती है, जिनकी वजह से उनके व्यूज़ या विचार मिलते नहीं है एंड उनके बीच में कॉन्फ्लिक्ट्स होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो यहाँ पर जनरेशन गैप की तो कोई बात नहीं कही है इस पोम में। ओल्ड एज एंड चाइल्डहुड, बुढ़ापा और बचपने को कंपेयर किया है, तो ऐसा भी कुछ नहीं है। Rich haves and poor children have nots, तो येस, ये एक ऑप्शन है कि जो करेक्ट है, क्योंकि यहाँ पे रिच बच्चे जिनके पास हैव्स यानी सब कुछ हैव, सब कुछ है उनके पास, and poor children have nots यानी जिनके पास कुछ भी नहीं है। बेसिकली उनकी दुनिया एक स्लम की होके रह गई है। दुनिया की सब अच्छी चीज़ें, सारी फैसिलिटीज़ रिच बच्चों को मिली गई है, रिच लोगों को दी गई है, एंड जितने भी स्लम एरिया के लोग हैं उन्हें शायद कुछ भी नहीं मिला है। तो बेसिकली रिच लोगों को पुअर लोगों से कंपेयर किया गया है इस पोम में। So option number D would be the right option to this question.
Next, what kind of life do the children living in slums have? जो बच्चे स्लम में रहते हैं या जितने भी लोग स्लम में रहते हैं, इन झुग्गी झोपड़ियों वाले एरिया में रहते हैं, उनकी लाइफ कैसी होती है? फुल ऑफ लव, बहुत प्यार भरी ज़िंदगी होती है उनकी? ऑब्वियसली नो, क्योंकि उन लोगों को तो बहुत ज़्यादा स्ट्रगल करना है, एक वक्त की रोटी भी बहुत मुश्किल से उन्हें मिलती है। Full of care and warmth, इन बच्चों की बहुत केयर होती है, वहाँ पे बहुत वार्मथ, बहुत लव एंड अफेक्शन मिला जाता है। ऐसा कुछ भी नहीं है, यहाँ के बच्चे लिटरली, जैसा कि हमने पोम में पढ़ा है, बहुत फटे पुराने कपड़े पहने रहते हैं। यहाँ के जो बच्चे होते हैं इतने थिन होते हैं क्योंकि वो माल नरिश्ड होते हैं, उनको खाना अच्छे से नहीं मिलता, तो कहाँ से उनकी केयर और उनको वार्मथ मिलेगा। Hopeless and full of struggle, यहाँ के बच्चों की ज़िंदगी बहुत होपलेस होती है, यानी कि उनकी ज़िंदगी में जैसे मानो कोई उम्मीद ही ना हो। एंड फुल ऑफ स्ट्रगल, यानी इनको बहुत ज़्यादा मेहनत मजदूरी करनी पड़ती है, तब जाके इनको एक वक्त का खाना मिलता है। ये option number D, all of these, ये सारी चीज़ें, तो ऑल ऑफ these तो पॉसिबल नहीं है। That means option number C is the right option to our question. Next, what does the poet compare the colour of walls with? अब जिस छोटे से स्लम एरिया का एक जो छोटा सा एक कमरे का स्कूल था जहाँ ये सारे बच्चे पढ़ा करते थे, वहाँ की जितनी भी वॉल्स, जितनी भी दीवारें थी, बहुत बुरी कंडीशन की थी, यानी वहाँ पे बहुत गंदगी थी। और दीवारों को कैसे पोएट ने यहाँ पे कंपेयर किया है, किस चीज़ से कंपेयर किया है, उसके ऑप्शंस दिए। रॉटन फ्रूट्स, सड़े हुए फ्रूट से कंपेयर किया है क्लासरूम की दीवारों को, तो नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं था। स्टेल चपातीज यानी सूखी रोटियों से कंपेयर किया है ये जो पूरी वॉल्स थी क्लासरूम की उससे, तो नहीं, स्टेल चपाती से भी नहीं किया था। रॉटन वेजिटेबल्स, सड़ी हुई वेजिटेबल्स, उससे भी नहीं। सावर क्रीम, यस, इससे कंपेयर किया है। तो जब आप अपनी पोम पढ़ेंगे तो वहाँ पे सावर क्रीम करके लाइंस इस तरीके की आपकी पोम में है। सावर यानी खट्टा और क्रीम यानी जो दूध से निकाली जाती है क्रीम। तो जब ये जो क्रीम है, जो फ्रेश क्रीम होती है ना, बहुत वाइट कलर की होती है। जब थोड़े दिन इसको छोड़ दो तो इसमें बदबू लग जाती है, स्मेल लग जाती है और ये येलो कलर की हो जाती है क्रीम और खट्टी हो जाती है, यानी सार हो जाती है। तो इस सावर क्रीम वर्ड से पोएट ने उस क्लासरूम की दीवारों को कंपेयर किया है, क्योंकि जैसे क्रीम येलो और खट्टी और गंदे टेस्ट की हो जाती है इतने दिन रखने के बाद, वैसे ही उस क्लासरूम की वॉल्स थी जो कि बिल्कुल पानी की सीलन की वजह से या गंदगी की वजह से या नॉन मेंटेनेंस विदाउट पेंटिंग की वजह से, पेंट की वजह से पीली हो गई थी। उसकी लिटरली पुअर कंडीशन थी वॉल्स की, पूरा पेंट से उखड़ रहा होगा। इसीलिए पोएट ने सावर क्रीम वर्ड से कंपेयर किया है क्लासरूम की वॉल्स को। So option number D is the right option.
Next, what do the words their future is painted with fog convey? Lines use हुई हैं आपकी पोम में, their future is painted with fog. Their यानी इन बच्चों का जो फ्यूचर है, जो भविष्य है, वो फॉग यानी धुंध से भरा हुआ है, यानी इन बच्चों का फ्यूचर बिल्कुल क्लियर नहीं है, इन्हें ये तक नहीं पता कि हमें लाइफ में कहाँ जाना है, हमें लाइफ में क्या करना है, क्योंकि इनको वैसी गाइडेंस और वैसी केयर नहीं मिली है। तो इन वर्ड्स का क्या मतलब है? नो लव एंड केयर, इनको कोई लव और केयर नहीं मिला। नो वार्मथ, यानी इनको कोई वार्मथ, कोई अफेक्शन नहीं मिला लोगों से। नो हार्डवर्क, ये लोग कोई मेहनत का काम नहीं करते, तो ऑब्वियसली यही तो लोग हैं जो बहुत ज़्यादा मेहनत का काम करते हैं, तो ये तो है एक वो। No hope for improvement, hard work तो ये लोग करते हैं, नो होप फॉर इम्प्रूवमेंट। तो जो सबसे बेस्ट ऑप्शन मुझे यहाँ लगता है वो लगता है मुझे नो होप फॉर इम्प्रूवमेंट, यानी कि इनका जो फ्यूचर है वो बहुत धुंधला है और कोई होप, कोई उम्मीद नहीं है कि इनकी ज़िंदगियों से ये धुंध, ये फॉग हट जाए और इनकी लाइफ में क्लैरिटी आ जाए, क्योंकि इनकी जो सिचुएशन है वो इम्प्रूव नहीं हो रही, कोई आगे बढ़ के नहीं आ रहा है इनकी कंडीशंस को, इन बच्चों की कंडीशंस को इम्प्रूव करने के लिए। So option number D is the right option to this question. Next, what do the faces of children in the slum areas reflect? Slum areas के जो बच्चे हैं उनके चेहरे क्या रिफ्लेक्ट कर रहे हैं, यानी कि क्या दर्शा रहे हैं? हैप्पीनेस, वो लोग बहुत खुश हैं? ऑब्वियसली not, वो लोग बिल्कुल खुश नहीं, क्योंकि उनके चेहरे बहुत वीक हैं, बहुत सैड हैं और उनको लगता है कि हमारी ज़िंदगी में कोई उम्मीद नहीं है। Their aspirations, aspirations यानी कि उनकी कुछ ड्रीम्स, कुछ सपने, तो इन बच्चों के आंखों पे या चेहरे पे कोई एस्पिरेशंस नहीं दिख रहे, क्योंकि इन ये लोग बस जिस सिचुएशन में उस सिचुएशन में बस जिए जा रहे हैं। They are just living their lives without any hope, इनको यही नहीं पता कि हमारा फ्यूचर है क्या। Their energy, ये बच्चों में कोई एनर्जी नहीं है, क्योंकि इनको एक वक्त का खाना भी नहीं मिलता। जितना एक पेपर पतला होता है उतने पतले पतले यहाँ बच्चे हैं, लिटरली उनकी स्केलेटन की बोन्स दिखती हैं, इतने पतले और मैल नरिश्ड हैं ये बच्चे, तो obviously they are not energetic. Sadness and lack of enthusiasm, yes ये बच्चे बहुत सैड हैं, अपनी पावर्टी, अपनी कंडीशन की वजह से बहुत दुखी हैं। एंड लैक ऑफ एंथुजियाज्म यानी इनके अंदर कोई कुछ नया करने की जिज्ञासा या एनर्जी या कोई किसी चीज़ की खुशी नहीं है। So option number D is the right option to this question. What is the ironical about the wall hangings and donations in the classroom? Ironical का मतलब क्या होता है? हिंदी में बोले तो विडंबना, यानी कोई ऐसी सिचुएशन जो आपको लगता है कि ये तो हमारे साथ पक्के में होगी, लेकिन आयरनी की बात देखो कि वो तो हो ही नहीं पाई, ठीक है। तो ये होती है एक आयरनी की, आयरॉनिकल का मतलब। तो क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि ऐसी क्या विडंबना थी कि उन क्लासरूम की वॉल्स पे जो हैंगिंग्स थी, यानी जो पेंटिंग्स वहाँ पे वॉल्स पे उनकी क्लासरूम में लटक रही थी, जो कि डोनेशंस में, चैरिटी में कोई उनको दे गया था क्लासरूम में, तो इसमें आयरॉनिकल क्या था? तो सबसे पहले तो मैं बता दूं कि किन किन चीज़ों की पेंटिंग्स थी वहाँ पे। उस क्लासरूम में तीन चीज़ों की पेंटिंग थी। पहली थी शेक्सपियर की, दूसरी थी टायरोलीज वैली की, एक बहुत सुंदर जगह है जहाँ ब्यूटीफुल फ्लावर्स होते हैं ऑस्ट्रेलिया में, और तीसरी पेंटिंग थी वर्ल्ड मैप की। तो इन बच्चों के लिए बहुत बड़ी विडंबना की बात थी कि ये पेंटिंग्स इनके सामने लगी हुई हैं, क्योंकि इनके सामने शेक्सपियर की पेंटिंग लगी थी जिसको ये लोग जानते तक नहीं और ना इनको कोई बताने वाला था। दूसरी टायरोलीज वैली एक इतनी सुंदर जगह है जहाँ ये बच्चे सिर्फ देख के इनका सिर्फ मन ललचा सकता है, जहाँ पे ये कभी पहुँच ही नहीं सकते, कोई इनको इनके स्लम के बाहर शायद निकालने में कोई मदद ही नहीं कर रहा। और तीसरी पेंटिंग थी वर्ल्ड मैप की, एक वो दुनिया का मैप जिसमें इनका स्लम कहीं दूर दूर तक दिखाई नहीं देता। ऑल्सो कौन सी जगह कहाँ है क्या है इनको कुछ नहीं पता। ये इन जगहों तक अपनी लाइफ में कभी नहीं पहुँच सकते क्योंकि इनकी दुनिया सिर्फ स्लम से रह के स्लम पे ही ख़त्म हो गई। ये जब अपनी खिड़कियों से बाहर दिखते हैं तो इनको सिर्फ स्लम एरिया ही दिखाई पड़ता है, ये उन झुग्गी झोपड़ियों में जैसे फंस से गए हैं। तो इन बच्चों के क्लासरूम में इतनी बड़ी बड़ी और इतनी अच्छी अच्छी चीज़ों की पेंटिंग लगी है, लेकिन कितनी विडंबना की बात है, कितनी आयरनी की बात है कि इन बच्चों को इन चीज़ों के बारे में पता ही नहीं है, ना इन बच्चों को कोई उम्मीद है कि वो कभी इन जगहों तक पहुंच सकते हैं। ओके, सो इनके ऑप्शंस हैं कि क्या आयरॉनिकल था इन वॉल पेंटिंग्स में। तो ऑप्शंस हैं setup in a very clean environment, जिस जगह ये पेंटिंग लगी हुई थी क्लासरूम में बहुत क्लीन साफ सुथरा एनवायरनमेंट था, तो ऑब्वियसली नो, कोई साफ सुथरा नहीं था, वो बहुत अनहाइजीनिक जगह थी। Next, completely opposite to the needs of the children in the classroom, जो बच्चों की नीड्स हैं, जो बच्चों की ज़रूरतें हैं क्लासरूम में, उनसे ये सारी पेंटिंग्स बिल्कुल ऑपोजिट थी। तो येस, ये सब कुछ ऑपोजिट था क्योंकि इन बच्चों को तो खाना चाहिए, गाइडेंस चाहिए, लव चाहिए, केयर चाहिए, और इनको तो कुछ आता ही नहीं। आप इनके सामने शेक्सपियर और टायरोलीज वैली की पेंटिंग्स और वर्ल्ड मैप की पेंटिंग्स लगा रहे हो जिनकी समझ के बिल्कुल ऑपोजिट है। तो yes, this can be an option. Setup in a happy environment, जहाँ ये पेंटिंग्स लगी हैं वो बहुत हैप्पी इन्वायरमेंट है, तो ऑब्वियसली बिल्कुल नहीं, वो बहुत ही डल और डिम इन्वायरमेंट है, वहाँ पे proper sufficient light and ventilation तक नहीं है। नन ऑफ the above, यानी इनमें से कोई भी नहीं, तो ऐसा तो बिल्कुल भी नहीं है क्योंकि ऑप्शन नंबर बी जो है वो हमारा राइट ऑप्शन है to this question. Next, what does paper seeming boy mean? उस क्लासरूम में एक बच्चा था जो पेपर सीमिंग लग रहा था, यानी पेपर जैसा दिखाई पड़ रहा था। जितना पतला पेपर होता है वो इतना पतला था क्योंकि शायद उसने बहुत दिन से कुछ खाया नहीं था, वो माल नरिश था और उसको कोई न्यूट्रिशन नहीं मिला जिसकी वजह से वो बहुत ज़्यादा पतला है। तो पेपर सीमिंग का मतलब क्या है? Had a paper in his hand, उसके हाथ में पेपर था? नहीं। Was thin as a sheet of paper, वो इतना पतला था जितना एक पेपर की शीट पतली होती है, तो yes, this can be an option. Was white in colour like a sheet of paper, वो बहुत गोरा था, बहुत वाइट था जैसे वाइट पेपर शीट होती है, तो ऐसा भी इसका मीनिंग नहीं है। ऑल ऑफ these, ये सारे ऑप्शंस तो बिल्कुल नहीं। So option number B is the right option, he was as thin as a sheet of paper.
Next question, what is the tree room in the poem? Poem में एक ट्री रूम का जिक्र किया गया, ये ट्री रूम क्या है? ट्री रूम एक छोटा सा घर होता है, कितना सा बॉक्स जैसा घर बना दिया जाता है जिसमें स्क्विरल्स भागती हैं, दौड़ती हैं और शायद वहीं रहती हैं। तो ट्री रूम का मतलब क्या है? तो ऑप्शंस हैं अ ट्री शेप्ड रूम, एक ऐसा कमरा जो ट्री के शेप का बना है, तो ऑब्वियसली नहीं। Next, a room on a tree where squirrels play. Tree होता है इस तरीके से और उस पर एक छोटा सा ऐसा घर टाइप का बना रहता है जहाँ पे स्क्विरल्स और इस टाइप के एनिमल्स रहते हैं और दौड़ते हैं। तो yes, a room on a tree where squirrels play, yes. A room on a tree where rats play, tree पे ऐसा रूम छोटा सा बना हुआ रहता है लकड़ी का जहाँ पे चूहे खेलते हैं, सो ऑब्वियसली नो, ट्रीज पे यूजुअली स्क्विरल्स जाती हैं। A room on a tree where pigeons play, एक ऐसा रूम ट्री पे जहाँ पे पिजन्स या चिड़ियाएँ खेलती हैं, सो नहीं, यहाँ पे स्क्विरल्स की बात गई है, तो स्क्विरल्स की बात हो रही है यहाँ पे, so option number B is the right option to this question. What do catacombs signify? Poem में एक वर्ड आया है जिसका नाम है, जिसका जो कि है कैटाकॉम्स। कैटाकॉम्स क्यों बोला गया है और इस वर्ड का क्या सिग्निफिकेंस है, क्या बताया गया है? तो कैटाकॉम्स यूजुअली अंडरग्राउंड टूम्स होती हैं। जैसे अगर किसी का मकबरा बनाया जाता है तो वहाँ पे आप अंडरग्राउंड जाते हो, छोटी सी, बहुत छोटी सी जगह होती है जो कि बहुत डार्क होती है, बहुत डिंजी होती है और इतनी छोटी होती है कि जहाँ सांस लेना भी बहुत मुश्किल होता है। लोग यूजुअली इसको कवर करवा देते हैं, ये अंडरग्राउंड होता है। इस चीज़ को हम कैटाकॉम्स कहते हैं। तो यहाँ पे कैटाकॉम्स से किस चीज़ को कंपेयर किया गया है देखते हैं। Option number 1, relevance of the map hanging on the wall of the classroom. क्या कैटाकॉम्ब का मतलब यहाँ पे उस मैप से है, उस वर्ल्ड मैप से है जो कि उनकी क्लास की वॉल पे उसकी पेंटिंग हैंग करी हुई है। सो अभी और आगे ऑप्शंस देखते हैं। Confinement to the slums, the maps being irrelevant. तो बेसिकली ये जो मैप्स है उसकी बात नहीं बोली गई है यहाँ पे कैटाकॉम्स में। सो ऑप्शन नंबर बी है confinement to the slums, the maps being irrelevant. तो जितने छोटे कैटाकॉम्स होते हैं यानी अंडरग्राउंड टूम्स होती हैं, मकबरे बनाए जाते हैं, इतने छोटे छोटे स्लम एरिया में वहाँ पे उनके घर होते हैं जहाँ पे बहुत सारे लोग रहते हैं, बहुत सारा फैमिली मेम्बर्स वहाँ पे रहते हैं, सांस लेना भी वहाँ पर मुश्किल होता है। यूजुअली ये जो स्लम एरियाज होते हैं वो फैक्ट्रीज़ के पास में होते हैं, तो फैक्ट्रीज़ की भी जितनी स्मोक होती है वो सब कुछ भी इनके घरों में आती है, तो उनके घर में बहुत स्मोक एंड प्रॉपर वेंटिलेशन नहीं होता। और ये जो वर्ल्ड मैप है ये इनके लिए इररेलेवेंट है, यानी मीनिंगलेस है, इनका इनके लिए कोई मतलब नहीं है। तो option number B can be a correct option. Importance of school, catacombs का मतलब इसलिए बोला गया ताकि स्कूल की इंपॉर्टेंस बताई जाए कि स्कूल कितना इंपॉर्टेंस है, तो यहाँ पे स्कूल का कोई मतलब नहीं है। कैटाकॉम्ब का मतलब है डेथ, कि सबकी डेथ हो जाएगी, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। कैटाकॉम्ब से इसलिए कंपेयर किया गया कि इनके घर इतने छोटे होते हैं जितने कैटाकॉम्स होते हैं, छोटे इतने ज़्यादा छोटे, तो कैटाकॉम्स को इनके छोटे स्लम एरिया के घरों से कंपेयर किया है। So option number B is the right option to the question.
Next, why are the pictures and maps meaningless? जो पेंटिंग लगी थी, पिक्चर्स लगी थी, मैप्स लगी थी इन बच्चों के क्लासरूम में, वो इन बच्चों के लिए मीनिंगलेस यानी जिसका कोई मतलब ना निकले, क्यों होता है? So option number A, they are fake and show a false thing. ये सारी चीज़ें फेक है यानी गलत है और गलत चीज़ें दिखाती है, तो ऑब्वियसली ये सारी चीज़ें फेक तो नहीं है। शेक्सपियर तो ओरिजिनली रियलिटी में एग्जिस्ट करता है, टायरोलीज वैली एग्जिस्ट करती है, जो वर्ल्ड मैप है वो एग्जैक्टली वर्ल्ड ऐसा दिखाई देता है, तो ये चीज़ तो फेक है नहीं, ये चीज़ तो रियलिटी में तो फेक तो नहीं है। फॉल्स थिंग यानी जो भी चीज़ दिखा रहे हैं उसमें सब गलत है, कुछ भी गलत नहीं, जो पेंटिंग्स है वो एक्चुअली रियलिटी में एग्जिस्ट करती हैं। They are old and have faded away. ये जो पेंटिंग्स है बहुत पुरानी और अब फेड हो गई हैं, यानी फटी पुरानी हो गई हैं, तो ऐसा तो था लेकिन इससे मीनिंगलेस होने का कोई मतलब नहीं निकल रहा। They show vastness which is opposite to the world and needs of the children in the classroom. यानी कि ये जो मैप है, ये टायरोलीज वैली जो ऑस्ट्रेलिया में है, एंड ये जो शेक्सपियर की पिक्चर्स है, पेंटिंग्स है, ये दर्शाते हैं कि दुनिया कितनी वास्ट है, ये वर्ल्ड कितना बड़ा है, और ये सारी चीज़ें का कोई मीनिंग नहीं निकलता इन बच्चों के सामने, क्योंकि वो नहीं जानते टायरोलीज वैली कहाँ है, वो नहीं जानते अमेरिका कहाँ है, वो नहीं जानता है कि हिंदुस्तान कहाँ है, उन्हें कुछ नहीं पता। और उनका जो स्लम है वो एरिया कहीं उनको इस वर्ल्ड मैप पे नहीं दिखाई देता। तो बेसिकली ये मैप और ये जो दुनिया है उनके लिए ऑपोजिट है, उनके लिए मीनिंगलेस है, क्योंकि उनकी सिचुएशन बहुत अलग है as compare to these paintings on their walls. So option number C is the right option. All of these, ये सारे तो नहीं, ऑल ऑफ these तो नहीं हो सकता। So option number C is the right option to this question. Next, how can powerful people help the poor children? ये जो गरीब बच्चे हैं स्लम एरिया में रहते हैं, पावरफुल लोग जैसे गवर्नमेंट ऑफिशियल्स हो गए, पुलिस हो गए, इंस्पेक्टर्स हो गए, ये सारे लोग इन बच्चों की मदद कैसे कर सकते हैं? सो ऑप्शंस हैं by fighting with the government. अब गवर्नमेंट खुद से थोड़ी लड़ेगी, क्योंकि गवर्नमेंट तो खुद ही एक पावरफुल चीज़ है, पावरफुल ऑर्गेनाइजेशन है, तो वो खुद से थोड़ी लड़ेगी। सो ऑब्वियसली ये ऑप्शन तो हो नहीं सकता। By fighting with the powerful, powerful लोगों से लड़ो तब जाके पावरफुल लोग इन बच्चों की मदद करेंगे। अब पावरफुल लोग खुद से क्यों लड़ेंगे? सो ऑब्वियसली ये ऑप्शन भी नहीं हो सकता। By bridging gaps in inequalities and injustice, तो जो गवर्नमेंट ऑफिशियल्स हैं, इंस्पेक्टर्स हैं, पुलिस ऑफिसर्स हैं, वो इन बच्चों के बीच में यानी गरीब और अमीर के बीच में जितनी भी इनइक्वालिटीज़ हो रही है, जो जितना उनके साथ <coughs> इनजस्टिस हो रहा है, यानी उनके साथ जितनी भी फैसिलिटीज़ जो इन गरीब बच्चों को नहीं मिल पा रही है, उन सब के बीच में एक गैप ब्रिज कर दे, जो गैप है उसको ब्रिज कर दे, यानी कि गरीबों को भी वो सारी चीज़ें, गरीब बच्चों को भी वो सारी चीज़ें प्रोवाइड करी जाएं जो इन अमीर बच्चों को प्रोवाइड हो रही हैं। तो इस तरीके से ये जो गैप है अमीरी एंड गरीबी के बीच में, उसके बीच में एक ब्रिज बना के पावरफुल लोग जो है इन पुअर चिल्ड्रन की स्लम एरिया में हेल्प कर सकते हैं। तो ये एक ऑप्शन सही हो सकता है। By fighting with the rich, सब गरीब लोग अमीर लोगों से लड़ो, झगड़ा करो एंड सब आपको सब मिल जाएगा। तो ऑब्वियसली वायलेंस तो कोई भी इसका ऑप्शन नहीं है। So option number C is the right option to this question. Next, what does the poet wish for the children of the slums? जो बच्चे स्लम एरिया में, झुग्गी झोपड़ी वाले एरिया में रहते हैं, पोएट इन बच्चों के लिए क्या विश करते हैं, क्या उम्मीद करते हैं कि इनके साथ ऐसा हो? तो ऑप्शंस है, he wishes them to be happy and healthy. Poet चाहते हैं कि बच्चे हमेशा खुश रहें, हेल्दी यानी स्वस्थ रहें। He wishes a good change for them. वो चाहते हैं कि इन बच्चों की लाइफ में कुछ चेंज आए और जो भी चेंज आए वो बहुत गुड चेंज हो, अच्छा चेंज हो, उससे इनकी लाइफ में कुछ इंप्रूवमेंट हो। तो येस, वो ये चाहते हैं। He wants them to enjoy the bounties of nature. Bounties of nature यानी कि जो नेचर ने सारी ब्यूटीफुल चीज़ें हमको एज अ प्राइज या एज अ रिवॉर्ड हमको दी हुई है, ब्यूटीज ऑफ नेचर। तो नेचर ने हमको बहुत सारी ब्यूटीफुल चीज़ें प्रोवाइड करी हुई हैं, ये दुनिया बहुत अच्छी प्रोवाइड करी है, बीच हो गए, लेक्स हो गए, रिवर्स, माउंटेन्स, इतनी अच्छी अच्छी ब्यूटीफुल चीज़ें हमको प्रोवाइड की है, हमको एज अ रिवॉर्ड में दिया, एज अ प्राइज में दिया है। तो ये सारी चीज़ें हम बाउंटीज़ ऑफ नेचर कहते हैं। तो पोएट वांट्स कि जैसे सारी दुनिया इस नेचर की ब्यूटीफुल चीज़ों को एंजॉय कर रहे हैं, फील कर रहे हैं, इन गरीब बच्चों को भी इन स्लम एरिया से बाहर निकाला जाए ताकि वो भी ये ब्यूटीफुल चीज़ें देखें, टायरोलीज वैली जैसी, वर्ल्ड मैप जैसी ब्यूटीफुल चीज़ों तक पहुँचे, ना कि उन स्लम एरिया के होके स्लम एरिया में ही रह जाए। तो येस, वो ये चाहते हैं पोएट इन बच्चों के लिए। Option D all of these, यानी ये सारे ऑप्शन। तो येस, ये सारी चीज़ें पोएट चाहते हैं अपने स्लम एरिया के बच्चों के लिए। So option number D, that is all of these, is the right option to the question. Next question, why is the head of the tall girl weighed down? अब पोम में क्लासरूम में बहुत सारे बच्चे हैं जिसमें एक टॉल गर्ल यानी एक लंबी लड़की का बारे में भी बताया गया है जिसका हेड वेड डाउन है, यानी कि वो हाइट में तो बहुत लंबी है लेकिन उसका चेहरा झुका हुआ है। वेड डाउन यानी उसके चेहरे का मुंह पूरा ऐसे झुका हुआ है, मुरझाया हुआ चेहरा है। तो क्यों उसका चेहरा मुरझाया हुआ है? तो वो दो रीजंस की वजह से। पहली कि वो बहुत सैड है अपनी पावर्टी और अपनी सिचुएशन की वजह से और अपनी मदद नहीं कर पा रही, और दूसरी चीज़ कि शायद she is very poor, उसने खाया नहीं है बहुत दिनों से और अपनी सिचुएशन को लेके।
सो ऑप्शंस हैं by the burden of studies, क्योंकि उसके ऊपर पढ़ाई का बहुत बर्डन है इसलिए उतना चेहरा लटका के खड़ी है। तो ऐसा तो कुछ भी नहीं है, वहाँ के बच्चों को कोई इतने अच्छे से पढ़ाता भी नहीं है और ना ही वहाँ के बच्चे सीरियसली पढ़ाई को इतना लेते हैं। By the burden of work, उसको शायद बहुत सारा काम करना पड़ रहा है इस वजह से अपना चेहरा लटका के खड़ी है। By the burden of her world, उसकी वर्ल्ड, उसकी दुनिया का जो बर्डन है, यानी कि उसकी दुनिया में पावर्टी है, गरीबी है, बहुत मेहनत है, अच्छी चीज़ों की और फैसिलिटीज़ कुछ भी नहीं है, तो ये सारा बर्डन जो है उसकी दुनिया का वो सब उसके ऊपर, इसलिए वो हाइट में तो लंबी है लेकिन चेहरा लटका के खड़ी है। ये option number D, all of these, ये सारी चीज़ें। तो आंसर है इसका option number C, by the burden of the world, क्योंकि उसकी दुनिया में बहुत बर्डन है उसके ऊपर, पढ़ाई का भी बर्डन है, घर के काम का भी बर्डन है, गरीबी का भी बर्डन है, भूख लगती है लेकिन खाना नहीं है, खाना कमाने का बर्डन है। तो उसकी दुनिया का जितना भी बर्डन है सब शायद उस लंबी लड़की के ऊपर है, इसलिए अपना चेहरा लटका के खड़ी है। Okay, so option C is the right option. Next, what is the meaning of the paper seeming boy with rat's eyes? Poem में कुछ लाइंस यूज हुई हैं, वो लाइंस है the paper seeming boy with rat's eyes. जितना एक पेपर पतला होता है एग्जैक्टली उतना पतला एक बच्चा उस क्लासरूम में बैठा था, क्योंकि वो मैल नरिश्ड था, क्योंकि उसको अच्छे से खाना और पोषण या न्यूट्रिशंस नहीं मिले थे, इसलिए वो इतना पतला था। विथ रैट्स आइज से उसको इसीलिए कंपेयर किया गया, जैसे चूहा कैसे होता है जो ऐसे ऐसे इधर उधर देखता है, हमेशा उसको देख के, चूहे को देख के ऐसे ही लगता है कि कुछ ढूंढ रहा है, प्रॉबेबली वो खाना ढूंढ रहा होता है। तो ये पेपर सीमिंग बॉय इतना भूखा है, इतना मैल नरिश्ड है कि उसकी आंखें जब भी हम देखते हैं तो ऐसा लगता है कि वो शायद कुछ ढूंढ रहा है, एंड प्रॉबेबली वो अपने लिए कुछ खाने के लिए ढूंढ रहा है because he is very hungry and malnourished. तो इसके ऑप्शंस हैं कि इस लाइन का मतलब क्या है। उसके ऑप्शंस हैं रिच पीपल, वो बहुत अमीर है, ऑब्वियसली नो, अगर वो अमीर होता तो शायद मैल नरिश्ड नहीं होता। रिच चिल्ड्रन, वो बहुत अमीर बच्चा है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं था। Powerful people and their influence, कि जितने भी पावरफुल लोग हैं और उनका इन्फ्लुएंस है वो इनको ठीक कर सकते हैं। यस, वो इन बच्चों की सिचुएशन को ठीक तो कर सकते हैं, लेकिन इन लाइंस का ये मतलब यहाँ क्वेश्चन में नहीं है, सो ये ऑप्शन भी नहीं होगा। Weak and malnutritioned boy, yes, ये एक ऑप्शन सही है कि जो बच्चा है बहुत वीक था और बहुत मैल न्यूट्रिशन था, यानी कि उसको सही मात्रा में पोषण नहीं मिला उसकी बॉडी को, इसलिए वो इतना पतला रह गया। So option D is the right option to the question. Next, what kind of look do the faces and hair of the children give? जो स्लम एरिया के जो बच्चे थे क्लासरूम में, उनके चेहरा और जो उनका लुक था, जो उनका अपीयरेंस था, वो कैसा था? तो ऑप्शन है रिच एंड ब्यूटीफुल फेसेस, बहुत अमीर बच्चे थे और उनके चेहरे बहुत सुंदर थे, बिल्कुल भी नहीं। Option B bright and neat faces, उनके चेहरे बहुत खिले हुए थे, बहुत साफ सुथरे थे, तो बिल्कुल भी नहीं था ऐसा। क्यों? क्योंकि उनके चेहरे बहुत डर्टी थे, उनके बाल बिल्कुल बिखरे हुए थे, not clean and tidily done, बिल्कुल अच्छे से बाल नीटली पैक नहीं थे उनके। हेल्दी अपीयरेंसेस, वो जब उनको देखे तो ऐसा लग रहा था कि वो बहुत हेल्दी है, बहुत स्वस्थ बच्चे हैं, बिल्कुल भी ऐसा नहीं था क्योंकि कुछ बच्चों की बोन्स ट्विस्टेड थी, किसी को कुछ बीमारी थी, कुछ बच्चे अंडर डेवलप्ड थे यानी कि डेवलप ही नहीं हो पाई उनकी बॉडी, कुछ बहुत पतले थे। ये बच्चे बहुत बेचारे सैड और बिल्कुल इनका अपीयरेंस सही नहीं था, यानी कि इनकी केयर बिल्कुल नहीं की गई थी। Pale faces, scattered and undone hair, इनके चेहरे बहुत पेल थे, बिल्कुल पीले और वीक चेहरे हो चुके थे क्योंकि इन्होंने अच्छे से खाया पिया नहीं था। स्कैटर्ड एंड अनडन हेयर, इनके जो बाल थे ठीक से हेयर स्टाइल कोई बनी नहीं हुई थी और अनडन थे, यानी कि बिल्कुल बिखरे हुए और बिल्कुल अच्छे से पैक नहीं किए हुए थे बाल। So option number D is the right option to this question. Next, who is the unlucky heir and what has he inherited? कौन अनलकी आयर है और उसने क्या इनहेरिट किया है? आयर का मतलब ये होता है कि जब आप मतलब आपकी जो जनरेशन्स होती हैं, जैसे दादा हो गए, पापा हो गए, फिर आप, आपका बच्चा, तो ये आयर्स होते हैं, यानी कि जो आपकी नेक्स्ट जनरेशन्स होती हैं। और इनहेरिट करना यानी कि आप अपनी जनरेशन से, अपने पुश्तैनी लोगों से, अपने फैमिली से, अपने बाप दादा से क्या इनहेरिट कर रहे हो, यानी आपको विरासत में क्या मिला है। तो यूजुअली बच्चों को और फ्यूचर जनरेशन्स को इनहेरिटेंस में यानी विरासत में विल मिलती है, पावर, प्रॉपर्टी या पैसा मिलता है, राइट। लेकिन यहाँ पे एक अनलकी बच्चा था, एक बेचारा बच्चा था जिसको अपने फादर से क्या मिला, विरासत या कोई पैसा तो बहुत दूर की बात, इसको एक बीमारी मिल गई, एक डिजीज़ मिली थी ट्विस्टेड बोन्स की, क्योंकि उसके फादर को ये बीमारी थी तो इसलिए उसको भी ये बीमारी थी। तो ये वो अनलकी बच्चा था। तो इन लाइंस का क्या मीनिंग है यहाँ पे वो हमें देखना है। तो ऑप्शन नंबर ए है a fat boy has inherited obesity from his mother. एक मोटा बच्चा था जिसने अपनी मदर से ओबेसिटी यानी कि अपनी उसकी मॉम मोटी थी इसलिए वो भी बहुत मोटा था, तो ऐसा तो कुछ भी नहीं ऑप्शन आया था पूरे कहीं पे भी पोम में। Next, a short thin boy has inherited stunted growth from his family. एक छोटा बच्चा था, वो बहुत ज़्यादा पतला था, उसने क्या इनहेरिट किया हुआ था, उसने क्या विरासत में लिया हुआ था अपनी फैमिली से, स्टंटेड ग्रोथ, यानी कि वो बच्चा हाइट में बड़ा ही नहीं, ग्रोथ उसकी अच्छे से हुई ही नहीं थी, वो उतना का उतना ही रह गया। तो क्या ये उसने इनहेरिट किया था अपनी फैमिली से? तो नहीं, ऐसा नहीं था। An intelligent boy has inherited intelligence. एक बहुत इंटेलिजेंट बच्चा था उनकी क्लास में जिसे अपनी फैमिली में विरासत में इनहेरिटेंस में इंटेलिजेंस यानी होशियारी मिली, तो ऐसा कुछ भी नहीं था। Next, thin boy with rat size has inherited a deformed body from his father. So yes, option number D is right. एक बहुत पतला बच्चा जिसकी आंखें रैट की आंखों की तरह थी, यानी कि वो बहुत भूखा था, मैलनरिश था और उसकी आंखें जब भी देखो ऐसा ही लगता था कि कुछ ना कुछ खाना ढूंढ रही हैं, राइट। तो उसने अपने फादर से एक डिफॉर्म्ड बॉडी यानी ट्विस्टेड बोन्स की जो बीमारी होती है वो विरासत में मिली, तो इसीलिए वो एक अनलकी आयर था। Yes, that is why option number D is the right answer to this question.
Next, what does the expression open handed map show? Poem में कुछ लाइंस हैं और वो लाइन है ओपन हैंडेड मैप। इस एक्सप्रेशंस का क्या मतलब है? सो ऑप्शंस हैं power of the poor, poor people बहुत पावरफुल होते हैं, obviously no, we all know कि स्लम के लोग कितने पावरलेस होते हैं, कितने ज़्यादा सैड रहते हैं वो हमेशा। The poor can not access the world, ये जो गरीब लोग हैं इस दुनिया को एक्सेस नहीं कर सकते, यानी इस दुनिया की फैसिलिटीज़ और एमिनिटीज़ तक पहुंच नहीं सकते और नहीं इंजॉय कर सकते हैं। The poor are powerless, जो गरीब लोग होते हैं वो पावरलेस होते हैं, उनके पास कोई पावर नहीं होती। Maps are open to all, they reveal everything. जो मैप्स हैं वो खुले हुए हैं सबके लिए, यानी कि उसमें जो भी लोकेशंस और जो भी चीज़ें बताई गई हैं वो बिल्कुल सही हैं and they reveal everything, यानी कि वो सब कुछ सही बता देंगे कि कौन सा डायरेक्शन कहाँ है, कौन सी जगह कहाँ है, और आप इजीली वहाँ तक पहुँच सकते हो, सबके लिए खुला हुआ है वो मैप। तो आंसर है इसका ऑप्शन नंबर डी कि जो मैप्स हैं ये सबके लिए खुले हुए हैं और वो सब कुछ सही सही बताते हैं, इसीलिए उन्हें ओपन हैंडेड मैप्स बोला, यानी कि ये सबके लिए अवेलेबल है ना, everybody can reach at any destination at any location. Next, awarding the world its world, what do these words express? Awarding the world its worlds का मतलब ये होता है the world belongs to the rich, इसका ये मतलब होता है। यहाँ वर्ल्ड का मतलब होता है, मतलब है रिच पीपल। तो पोम में कुछ लाइंस है awarding the world its world, in lines का क्या मतलब होता है ये एक क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है। यहाँ पे इस वर्ल्ड का मतलब होता है रिच पीपल, यानी कि इस वर्ल्ड में जितने भी रिच पीपल हैं, अमीर लोग हैं, उनको जैसे कि इस दुनिया ने अवार्ड कर लिया है इस वर्ल्ड की हर खुशी, हर फैसिलिटी, हर अच्छी चीज़। ओके, इसीलिए बोला गया है कि awarding the world its world, यानी अवार्ड में अमीर लोगों को इस पूरी वर्ल्ड को ही अवार्ड में दे दिया है, यानी इस वर्ल्ड में उनको जो करना है, जो अच्छी चीज़ें इंजॉय करनी है वो कर सकते हैं, लेकिन that all can not be enjoyed by the poor people. So option है the world is ours, ये दुनिया हमारी है, नहीं, क्यों? क्योंकि इस दुनिया में तो फिर हम आए तो हम तो गरीब भी हो सकते हैं, अमीर भी हो सकते हैं, हर टाइप के लोग हो सकते हैं। The world is yours, ये दुनिया पूरी आपकी है, तो ये भी कोई एक सही ऑप्शन नहीं है यहाँ पर। The world belong to the poor, ये वर्ल्ड गरीब लोगों को बिलोंग करता है, तो ऑब्वियसली उसी की तो हम लोग बात कर रहे हैं कि वर्ल्ड गरीब लोगों का नहीं है, उनको भी इसमें इन्वॉल्व करो ताकि वो भी ये सारी अच्छी चीज़ें इंजॉय कर पाएँ। The world belongs to the rich, ये दुनिया अमीरों की है, यस ये सही बात है क्योंकि सारी अच्छी चीज़ें रिच लोग ही इंजॉय कर रहे हैं और वो और गरीब लोगों को कुछ नहीं मिल पा रहा है। So option number D is the right option to this question.
Next, what kind of future do the slum children have? ये जो स्लम के बच्चे हैं, झुग्गी झोपड़ी के बच्चे हैं, इनका फ्यूचर कैसा है, भविष्य कैसा है? वेरी होपफुल, बहुत उम्मीदों से भरा है क्या, कि बहुत उम्मीद है कि ये लोग कुछ कर जाएंगे? सो ऑब्वियसली नो, इनके तो फ्यूचर बेसिकली बहुत फॉगी है, बहुत धुंधला है। ब्राइट फ्यूचर है क्या? बिल्कुल भी नहीं। क्लियर लाइक वाटर, बहुत क्लियर है कि इन बच्चों को अपने फ्यूचर में क्या करना है। जितना पानी क्रिस्टल क्लियर होता है उतना ही क्लियर इनका फ्यूचर भी है, तो ऐसा कुछ नहीं है। होपलेस एंड अनसर्टन, इन बच्चों की जो फ्यूचर है बहुत होपलेस है, यानी कोई उम्मीद नहीं इन लोगों को कि हम क्या करेंगे अपनी लाइफ पर, अनसर्टन है यानी कुछ नहीं पता कब क्या हो जाए, इतना ज़्यादा ये लोग अनक्लियर हैं अपने फ्यूचर को लेके। So option number D is the right option to this question. Next, what attracts the slum children? Slum के जितने बच्चे होते हैं उनको क्या चीज़ें अट्रैक्ट करती हैं, उनको क्या चीज़ें आकर्षित करती कि हम ये चीज़ें ले लें? The animals, तो ऑब्वियसली कुछ भी, मतलब एनिमल्स को क्या ही वो अट्रैक्ट, एनिमल्स से क्या ही वो अट्रैक्ट होंगे। The movies, उनको पिक्चरें देखना, मूवीज़ देखना बहुत पसंद है। उन्होंने स्लम के बाहर कभी दुनिया अपनी देखी नहीं तो उन्हें पता ही नहीं कि कौन सी मूवी आ रही है कौन सी क्या। Ice creams, no. All beautiful things like ship and sun, जितनी भी ब्यूटीफुल चीज़ें इस दुनिया में, जैसे बड़ी बड़ी शिप्स हो गई, सन हो गए, क्योंकि उनका स्लम एरिया एक ऐसी जगह है जहाँ धूप की एक रोशनी भी नहीं पहुँचती। सो वो लोग अंदर ही अंदर उस स्लम एरिया में रह गए। वो सिर्फ उन पेंटिंग्स पर, टायरोलीज वैली, वर्ल्ड मैप की पेंटिंग्स देखते हैं, पिक्चर्स देखते हैं, तो वो उन सब चीज़ों से अट्रैक्ट होते हैं कि काश हम भी इन जगहों पर जाएं, ये सारी ब्यूटीफुल चीज़ों को हम भी एक्सेस करें, देखें। So option number D is the right option. That means they are attracted to all the beautiful in this world, beautiful things in this world, जैसे शिप हो गई, सन हो गई, खुला ब्लू आसमान हो गया, everything. Okay, next, mention any two images used to explain the plight of the slum children. Plight यानी कि अ डिफिकल्ट सिचुएशन। सो दो ऐसी इमेजेस या दो ऐसी चीज़ें बतानी है हमें जो पोम में पोएट ने यूज़ करी है इन स्लम चिल्ड्रन की डिफिकल्ट सिचुएशन को दर्शाते हुए। सो ऑप्शंस है ओपन हैंडेड मैप, वहाँ पे एक ओपन हैंडेड वर्ल्ड मैप लगा हुआ था, तो ये उनके लिए डिफिकल्ट सिचुएशन हो गई क्योंकि इन बच्चों को शायद कुछ पता ही नहीं है कि क्या होता है। फ्रॉम his desk, एक बच्चा अपनी डेस्क से ही बैठ के अपने लेसन्स को रिसाइट कर रहा था क्योंकि वो मूव नहीं कर सकता था। अननोटेड बॉय, एक छोटा सा बच्चा लास्ट के बेंच पे, आखिरी लास्ट बेंच पे बैठा हुआ था, एंड he was unnoted, यानी कि he was very sweet little boy, लेकिन उसको कोई नोटिस ही नहीं कर रहा था। Foggy slums and bottle bits on stones, हमको दो चीज़ें पता नहीं, ये सारी चीज़ें एक एक चीज़ हैं, सिर्फ यही एक ऑप्शन है जिसमें दो ऐसी इमेजेस हैं जिसमें प्लाइट बताई जा रही है स्लम चिल्ड्रन की, और वो दो क्या चीज़ें हैं?
Foggy slums, जो स्लम्स है वो काफ़ी फॉगी रहते हैं, यानी काफ़ी फॉग रहता है वहाँ पे। फॉग का मतलब है यहाँ पे स्मोक। क्यों? क्योंकि जितने भी यूजुअली स्लम एरियाज होते हैं वो सब इंडस्ट्रियल एरियाज के आसपास होते हैं, तो जितना भी पॉल्यूशन, स्मोक, डस्ट होती है इंडस्ट्रीज़ की वो सब यहीं पर आती है इन स्लम्स में। तो इनके स्लम्स बहुत फॉगी रहते हैं, यानी कि इनको ब्रीदिंग करने में भी, सांस लेने में भी दिक्कत होती है इस स्मोक की वजह से। Also bottle bits on stones, इसका मतलब ये होता है कि यहाँ पे कुछ तो ऐसे बच्चे हैं जिन्होंने ऐसे चश्मे पहने हुए हैं जो शायद उनको कहीं पड़े मिल गए और उसके बाद इन्होंने इसको मेंड किया, यानी थोड़ा बहुत जोड़ जाड़ के पहना, और पहनने के बाद भी, मेंड करके पहनने के बाद भी जो इनके गॉगल्स थे, जो इनके वो थे चश्मे थे, वो ऐसे दिख रहे थे जैसे कभी हम पत्थर मार देते ना एक कांच की बॉटल पे तो उस पर क्रैक्स आ जाते हैं, वैसे इनके फ्रेम्स में जो ग्लासेस थे उस पर ऐसे क्रैक्स दिख रहे थे। इस तरीके के चश्मे यहाँ इन बच्चों ने पहने हुए थे। तो आप सोचिए कितने गरीब होंगे कि वो ऐसे चश्मे पहन रहे हैं, और ये चश्मे भी इन्होंने जोड़ के पहने, उसके बाद चश्मों की या गॉगल्स की या फिर स्पेक्टिकल्स की ये कंडीशन है। So option number D is the right option कि ये दो सिचुएशंस हैं, इतनी डिफिकल्ट सिचुएशन में ये सारे बच्चे स्लम एरिया के वहाँ पे रहते हैं। Next, what do the governor, inspector, visitor in the poem depict? Poem में ये बोला गया कि जो गवर्नर है यानी कि जो हमारी गवर्नमेंट है, इंस्पेक्टर यानी पुलिस ऑफिसर्स हैं, और जो विजिटर, विजिटर यानी हम सब लोग जो कभी कभार किसी काम से ही सही उस स्लम एरिया में विजिट करते हैं, जाकर देखते हैं, इन तीनों के बारे में क्यों मेंशन करा गया है पोम में? तो इसीलिए मेंशन करा गया है ताकि हम लोग, गवर्नमेंट, पुलिस इंस्पेक्टर्स, ये सारे लोग हम सब मिलके जुट होके इन स्लम के लोगों की और इन स्लम एरिया के बच्चों की मदद करें, ताकि ये इस स्लम के एरिया से एटलीस्ट बाहर आ सके और अपनी फ्यूचर, अपने ब्राइट फ्यूचर पे कुछ वर्क कर सकें। सो ऑप्शंस है, इसका मतलब होता है हायर ऑफिशियल्स, तो ये हायर ऑफिशियल्स तो हैं, लेकिन इसमें से जो विजिटर्स हैं, जो हम लोग हैं, आम जनता है, वो हायर ऑफिशियल्स नहीं है। सो ये ऑप्शन नहीं हो सकता। Government officials, again visitors government officials में नहीं आता, तो ये ऑप्शन भी नहीं होगा। Political people, again governor and inspector तो पॉलिटिकल पीपल में हो गए, लेकिन हम विजिटर्स, हम आम विजिटर्स जनता जो है वो पॉलिटिकल लोगों में काउंट नहीं होंगे, तो ये वाला ऑप्शन भी नहीं होगा। फिर आता है powerful and influential people. Yes, ये हो सकता है कि जो गवर्नर है या इंस्पेक्टर है, ये लोग पावरफुल लोग हैं और हम विजिटर्स इन्फ्लुएंशियल पीपल बन सकते हैं जो दूसरों को या उन गरीब बच्चों को इन्फ्लुएंस करें, उनको मोटिवेट करें कि तुम लोग किस तरीके से अपनी मदद कर सकते हो, उनकी हेल्प करें ताकि वो लोग बाहर आएँ अपने स्लम एरिया की और अपनी ये ब्यूटीफुल दुनिया को देखें और अपना फ्यूचर बहुत अच्छा करें और एक बहुत अच्छे इंसान बन के बाहर निकलें। So option number D is the right option to this question.
Next, what have the windows done to the children's lives in the poem? जिस स्लम एरिया के स्कूल में ये छोटे सारे बच्चे बैठे हुए हैं वहाँ पे कुछ विंडोज़ हैं, कुछ खिड़कियाँ हैं, और विंडो के बाहर जो भी ये सारे बच्चे देखते हैं उस चीज़ से इनकी ज़िंदगियों पर, इनकी लाइफ्स पर क्या असर पड़ा है इन बच्चों की। सो ऑप्शंस हैं शट the doors, दरवाजे बंद हैं, तो ऐसा तो कुछ नहीं क्योंकि यहाँ विंडोज़ की बात हो रही है। ब्लॉक्ड the passage, खिड़कियों ने इनका रास्ता ब्लॉक करके अटका के रखा है, तो ऐसा कुछ नहीं था। क्लॉग्ड the sunlight, sunlight जो है, बंद खिड़कियां जो है उसने सनलाइट अंदर आने से रोक के रखी है, तो ऐसा कुछ भी नहीं था। वैसे भी उनका स्लम एरिया ऐसा था कि जहाँ कभी भी सनलाइट आती ही नहीं थी। Have shut the children inside and blocked their growth, तो इन बंद खिड़कियों ने बच्चों को तो अंदर बंद ही कर दिया क्लासरूम के, लेकिन इससे इनका क्या चीज़ ब्लॉक कर दी, इनकी ग्रोथ ब्लॉक कर दी। ये बच्चे उस स्लम एरिया के उस एक कमरे के होके रह गए, उन बंद खिड़कियों के अंदर ही होके रह गए, वो कभी इन खिड़कियों के बाहर खुले आसमान में आ ही नहीं पाए, उनका डेवलपमेंट, उनकी ग्रोथ हो ही नहीं पाई, और इस वजह से वो लोग हमेशा दुखी और पुअर रहे और एक बहुत बुरी सिचुएशन में रहे। So option number D is the right option to this question. Next, what other freedom the poet wants the slum in children to enjoy? कौन से ऐसे फ्रीडम है, कौन सी ऐसी आज़ादियाँ हैं जो पोएट इन स्लम चिल्ड्रन के लिए चाहते हैं कि जैसे रिच चिल्ड्रन एंजॉय करते हैं वैसे ही स्लम चिल्ड्रन भी एंजॉय करें। तो ऑप्शन है फ्रीडम ऑफ रोमिंग, इधर उधर कहीं भी घूमो, वो फ्रीडम तो ऑब्वियसली नो, क्योंकि अपने स्लम एरिया में तो वो घूमते ही होंगे, लेकिन रोम यानी भटकना, पोएट इनको भटकाना नहीं चाहते, एक सही दिशा में ले जाना चाहते हैं। फ्रीडम टू स्पेंड मनी, वो आज़ादी जिसमें ये लोग पैसा खर्च कर पाएँ। अब पैसा तब खर्च करेंगे जब कमाएंगे, और कमाएंगे तब जब इनको ये इम्पोर्टेंस पता चलेगी कि मनी कमाया कैसे जाता है और पैसे की इम्पोर्टेंस क्या होती है, तो ये ऑप्शन भी नहीं है। फ्रीडम टू ईट, फ्रीडम कि इनको जो खाना है खाओ, तब मिलेगा खाना जब सारे इंस्पेक्टर्स, पुलिस ऑफिसर्स, गवर्नमेंट, हम विजिटर्स इनकी मदद करेंगे, लेकिन क्वेश्चन में यहाँ पे इसकी बात नहीं करी गई है। Freedom of knowledge, wisdom and expression, yes, ये फ्रीडम है जो पोएट चाहते हैं इन स्लम चिल्ड्रन की कि इन सारे बच्चों को फ्रीडम ऑफ नॉलेज मिले, यानी ज्ञान मिले, इनको बहुत अच्छे से पढ़ाया लिखाया जाए ताकि ये लोग पैसा कमा पाए, ताकि इनको जो मन करे खा पाए, ताकि इनको जहाँ घूमना है ये घूम पाए। विजडम यानी कि they should become wise people, यानी अच्छे इंसान बन के ये लोग बड़े हों और अपने फ्यूचर में जाएं, ना कि कोई क्रिमिनल बन के निकले, क्योंकि यूजुअली स्लम एरियाज़ के ही बच्चे होते हैं जो इस तरीके की इलीगल एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व होते हैं। एक्सप्रेशन यानी कि इनको फ्रीडम हो, इनको आज़ादी हो कि ये लोग भी अपनी बात को एक्सप्रेस कर सकें, लोगों के सामने अपनी बात को रख सकें, और ये तब होगा जब ये बच्चे एजुकेटेड होंगे, जब इनको ज्ञान और नॉलेज मिलेगा। So option number D is the right option to this question.
Next, what does the expression break o break P open suggest? तो पोम की लास्ट की लाइंस में इस तरीके की कुछ लाइंस लिखी कि ब्रेक ओ ब्रेक ओपन, इस एक्सप्रेशन का या इस लाइन का पोम में क्या मतलब है? तो ब्रेक ओ ब्रेक ओपन का मतलब ये होता है कि यहाँ पे अर्जेंसी दिखाई जा रही है, यानी कि पोएट ये चाहते हैं कि आप ये चीज़ को अर्जेंटली समझो और जितनी जल्दी हो सके इन गरीब बच्चों की, इन स्लम के बच्चों की मदद करो ताकि ये लोग अपनी ज़िंदगियाँ सुधार पाएँ, कहीं ऐसा ना हो कि बहुत देर हो जाए। ब्रेक ओ ब्रेक का मतलब ये है कि खिड़कियाँ दरवाजे तोड़ दो स्लम एरिया के अर्जेंटली, ताकि इन बच्चों को बाहर लाया जा सके, इनको दुनिया दिखाई जा सके, पढ़ाया लिखाया जा सके, इनको एक काबिल और एक अच्छा इंसान बनाया सके। तो ये लाइंस अर्जेंसी को दर्शाती हैं। ओके, तो इनका क्या मतलब है? बैरियर्स ऑन the road की रोड पे बहुत सारे बैरिकेड्स लगे हैं, बैरियर्स हैं, so obviously no. Barriers of garbage heap कि कचरे के ढेरे के वहाँ पे बैरियर लगे, उसको तोड़ने की बात हो रही है, सो नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। Barriers of dirty environment must be broken, वो चाहते हैं कि जितना भी इनका डर्टी इन्वायरमेंट है, जो गंदा इन्वायरमेंट है, उसको तोड़ा जाए, यानी उसको साफ किया जाए ताकि इनकी ज़िंदगियाँ बेटर बन सकें। ये ऑप्शन है नन ऑफ the above, इनमें से कोई भी चीज़ नहीं। सो आपका आंसर है यहाँ पे option number C. That means ये जो डर्टी इन्वायरमेंट है इन बच्चों का, जिसकी वजह से बीमारियाँ फैल रही हैं बच्चों में, इस डर्टी इन्वायरमेंट को जितनी जल्दी हो सके ब्रेक ओ ब्रेक यानी जितनी जल्दी हो सके क्लीन किया जाए ताकि इनकी ज़िंदगियाँ बेटर हो, ये लोग भी एक अच्छी लाइफस्टाइल, एक हेल्दी लाइफस्टाइल जिए। Next, what does the poet want? आखिरी में पोएट चाहते क्या हैं इन स्लम चिल्ड्रन के बच्चों के लिए? पहला ऑप्शन है to send the children out of the slums, वो चाहते हैं कि इन बच्चों को स्लम एरिया से बाहर निकाला जाए। दूसरा, to send the children to America, वो चाहते हैं कि बच्चों को अमेरिका भेज दो। ऑब्वियसली नो, ऐसे ही अमेरिका थोड़ी भेज देंगे, पहले पढ़ाएंगे लिखाएंगे, इनकी लाइफ अच्छी बनेगी, ये लोग इतने खुद काबिल बन जाएंगे कि ये लोग अमेरिका खुद ट्रैवल करके जाएंगे। To send the children to open fields, बच्चों को खुले मैदानों पे भेजो ताकि ये लोग सांस ले पाएँ, ब्लू नीला आसमान देख पाएँ और सनलाइट को एंजॉय कर पाएँ। To send the children to beach, ये चाहते हैं बच्चों को बीच पे भेज दो ताकि बच्चे ये नेचर की वेव्स और सी को एंजॉय कर पाएँ। सो ऑप्शन ये है, option number A, to send the children out of the slums. वो चाहते हैं कि बच्चों को स्लम के बाहर कैसे भी निकाला जाए, क्योंकि अगर बच्चे स्लम के बाहर निकलेंगे और काबिल इंसान बनेंगे तो वो अमेरिका क्या, वो कहीं पर भी जा सकते हैं। बाहर निकलेंगे तो ओपन फील्ड्स तक भी पहुंचेंगे और बाहर निकलेंगे तो अल्टीमेटली बीच भी इंजॉय करेंगे, हर वो चीज़ इंजॉय कर सकते हैं जो वो स्लम में रहकर इंजॉय नहीं कर सकते। तो बेसिकली वो चाहते हैं कि बच्चों को स्लम एरिया से बाहर निकाला जाए, इसीलिए option number A is the right option to this question.
So children, here we come to the end of the session. I hope आपको सारे MCQs अच्छे से समझ में आ गए होंगे। आप चाहें तो हमारे वीडियोस YouTube पर भी सर्च कर सकते हैं। अगर आपको हमारे वीडियोस YouTube पर नहीं मिल रहे हैं तो आपको कुछ नहीं करना, गूगल पे जाना है, हमारी वेबसाइट का नाम डालना है which is magnetbrains.com। जैसे आप हमारी वेबसाइट का नाम डालेंगे तो इस तरीके से एक पेज आपके सामने आ जाएगा जहाँ सारी क्लासेस मेंशन है, class 12th, 11th, 10th, 9th and so on. For example, आपको क्लास 12th की वीडियोज़ देखनी तो आप क्लास 12th पर क्लिक करेंगे और जब आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरीके की लिस्ट आ जाएगी जहाँ सारे क्लास 12th में पढ़ाने वाले टीचर्स और उनके रिस्पेक्टिव सब्जेक्ट्स आ जाएंगे। तो यहाँ पर ही ऑप्शन इंग्लिश का है जहाँ मैं पढ़ाती हूँ, आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और जैसे आप क्लिक करेंगे आपके सामने list of all the videos आ जाएंगी जो सारी अभी तक हमने आपको पढ़ाई हुई हैं। फॉर एग्जाम्पल, आपको इसी पोम की कोई वीडियो देखनी है तो आप उस ऑप्शन पे क्लिक करिए और जब आप क्लिक करेंगे तो मेरा वीडियो इस तरीके से आपके सामने प्ले होना स्टार्ट हो जाएगा। सो I hope बच्चों आपको समझ में आ गया होगा कि अगर आपको यूट्यूब पे इजीली वीडियोस नहीं मिल रही तो आप वेबसाइट से कैसे इजीली एक्सेस कर सकते हैं। और एक चीज़ जो आपको बिल्कुल नहीं भूलनी वो है do not forget to like, subscribe and share our YouTube channel. तब तक लिए बाय बाय एंड।